Hello kids, welcome to Digi Lessons of Navankur Vidyapeeth. बच्चों, आज हम पर्यावरण विषय में राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह के बारे में जानेंगे। ओके, आइए शुरू करते हैं। राष्ट्रीय ध्वज। बच्चों, हमारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है। ये देखिए, क्या है हमारा राष्ट्रीय ध्वज? तिरंगा। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में समान अनुपात में केसरिया, सफ़ेद तथा हरे रंग की क्षैतिज पट्टियाँ होती हैं। ये देखिए, केसरिया, सफ़ेद और हरे रंग की। इन तीनों रंगों के कारण भारत के ध्वज को तिरंगा कहा जाता है। ध्वज में सफ़ेद रंग की पट्टी के बीचों बीच गहरे नीले रंग का चक्र बना होता है। ये देखिए बच्चों, यहाँ पर ये चक्र बना हुआ है। इसमें चौबीस तीलियाँ बनी होती हैं। यह चक्र सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है। राष्ट्रीय ध्वज में स्थित केसरिया रंग त्याग और बलिदान का प्रतीक है। सफ़ेद रंग सत्य, शांति और पवित्रता का प्रतीक है तथा हरा रंग समृद्धि और खुशहाली का प्रतीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय पक्षी। भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। यह विश्व के सुंदर पक्षियों में से एक है। नर मोर विशेष सुंदर होता है। इसकी नीली गर्दन, लंबी पूंछ और रंग बिरंगे पंख इसे आकर्षक बना देते हैं। ये देखिए, वर्षा काल में जब यह मोर अपने पंख फैलाकर नृत्य करता है तो यह दृश्य बहुत ही मोहक होता है। ये देखिए, ये पंख फैलाकर नृत्य कर रहे हैं मोर। ओके, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय पशु। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। यह अपने आकर्षक रंग, विचित्र आकृति और शक्ति के कारण आदर का पात्र है। बाघ की आठ जातियां हैं। भारत में जो जाति पाई जाती है उसे अंग्रेजी में रॉयल बंगाल टाइगर कहते हैं। बाघ का जंतु वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टाइग्रिस होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
राष्ट्रीय पुष्प। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है। यह बहुत आकर्षक होता है। कमल को पवित्रता, धन, धान्य और वैभवता का प्रतीक माना गया है। यही कारण है कि माता लक्ष्मी के हाथों में तथा देवी देवताओं को कमल के पुष्प पर ही विराजित दिखाया जाता है। बच्चों, आपने देखा है ना, माता लक्ष्मी जी के हाथ में कमल का पुष्प रहता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय वृक्ष। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है। क्या है बच्चों? राष्ट्रीय वृक्ष हमारा बरगद है। यह एकता और दृढ़ता का प्रतीक है। जिस प्रकार भारत में विभिन्न धर्म जाति के लोग निवास करते हैं, उसी प्रकार बरगद के पेड़ की शाखाओं, तने और जड़ों में छोटे बड़े कई जीव जंतु निवास करते हैं। वट वृक्ष को हिंदू धर्म में विशेष धार्मिक महत्व है। हिंदू लोग बरगद के वृक्ष की पूजा भी करते हैं। इसमें कई औषधीय गुण भी पाए जाते हैं। यह औषधीय वृक्ष है। बरगद एक बहुवर्षीय और विशाल वृक्ष है। ये देखिए, है ना, विशाल वृक्ष। ओके, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय सम्मान। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार और सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। भारत रत्न सम्मान राष्ट्रीय सेवा में असाधारण कार्य करने वाले व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय चिन्ह। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक स्तंभ। क्या है भारत का राष्ट्रीय चिन्ह? अशोक स्तंभ। यह सम्राट अशोक द्वारा सारनाथ में बनवाए गए स्तंभ से लिया गया है। इस स्तंभ में चार शेर एक दूसरे से पीठ से पीठ सटाकर बैठे हुए हैं। चौथा शेर पीछे होने के कारण हमें सामने से दिखाई नहीं देता। चौथा शेर कहाँ होता है बच्चों? पीछे होता है, वह हमें दिखाई नहीं देता। और इसमें सबसे नीचे लिखा होता है सत्यमेव जयते। ये देखिए, ये लिखा है सत्यमेव जयते। और और यहाँ इन शेरों के नीचे यहाँ एक साइड घोड़ा बना रहता है और एक साइड वृषभ बना रहता है और सबसे नीचे लिखा रहता है सत्यमेव जयते। इसका मतलब क्या होता है बच्चों? सत्यमेव जय का मतलब होता है सत्य की ही विजय होती है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं।
भारत का राष्ट्रीय गान। भारत का राष्ट्रीय गान है जनगण मन। इसके रचयिता श्री रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं। जनगण मन के रचयिता कौन है बच्चों? रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। इन्हें नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। 24 जनवरी 1950 को जनगण मन को राष्ट्रीय गान के रूप में स्वीकार किया गया। इसकी अपनी धुन है। राष्ट्रीय धुन को बजाने में बावन सेकंड का समय लगता है। कितना समय लगता है बच्चों इस धुन को बजाने में? 52 सेकंड का समय। ओके, आगे बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रीय गीत। भारत का राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम। इसके रचयिता श्री बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी हैं। ओके, भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है बच्चों? वंदे मातरम। आगे बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रीय खेल। भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक खेलों में लगातार छः स्वर्ण पदक जीते जीते हैं। कितने स्वर्ण पदक जीते थे लगातार? छः स्वर्ण पदक जीते हैं। मेजर ध्यानचंद को हॉकी टीम का महानतम खिलाड़ी माना जाता है। भारत की राष्ट्रीय मुद्रा। बच्चों, यह हमारी भारत की राष्ट्रीय मुद्रा का प्रतीक चिन्ह है। भारतीय रुपया चिन्ह को भारत सरकार द्वारा 15 जुलाई 2010 को जारी किया गया था। भारत का राष्ट्रीय फल। भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? आम। भारत का राष्ट्रीय फल आम है। आम को फलों का राजा भी कहते हैं। यह गर्मी के मौसम में आता है। आम कई तरह के होते हैं। यह बहुत ही मीठा और स्वादिष्ट फल है। आम सभी को बहुत पसंद होता है ना? ओके, आगे बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु। भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है। अक्टूबर 2010 में हाथी को भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित किया गया। हाथियों की घटती संख्या के कारण उनके बचाव हेतु ही हाथियों को राष्ट्रीय धरोहर या विरासत पशु का दर्जा दिया गया, ताकि हाथियों के संरक्षण हेतु योजना बनाकर हाथियों को बचाया जा सके। ओके, आगे बढ़ते हैं।
भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है डॉल्फिन। क्या है बच्चों? डॉल्फिन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। 18 मई 2010 को भारत के पर्यावरण और वन मंत्रालय ने राष्ट्रीय एक्वाटिक पशु के रूप में गंगा नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया। ओके बच्चों, thank you.